छोटा वीडियो है, वीडियो को आखिर तक देखिए। आज दिन भर जो कुछ हुआ है बिहार में शिक्षक बहाली को लेकर के, उन तमाम चीज़ों को मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। आपके स्क्रीन पे जो आर्टिकल अभी दिख रहा है ये नव भारत टाइम्स का आर्टिकल है। नव भारत टाइम्स एक बड़ा आ, मीडिया हाउस है और यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, राज्यकर्मी का दर्जा भी फरेब है। इस आर्टिकल को अगर आप पूरा पढ़ेंगे तो इसी तरह की खबरें लिखी हुई हैं, बिल्कुल गलत बात है। राज्यकर्मी का दर्जा अगर आप बीपीएससी का एग्जामिनेशन पास कर जाते हैं तो डेफिनेटली मिलेगा। इस तरह की चीज़ें भी मीडिया जानबूझ के प्लांट कर रहा है, चाहे टीवी न्यूज़ चैनल हो, अखबार वाले हों, न्यूज़ पोर्टल वाले हों, सभी काम पर लगा दिए जा चुके हैं। जो कई सारी गलतियां जो सरकार ने की हैं डेफिनेटली उस पर विरोध बनता है, लेकिन जो बात नहीं भी है उसको भी मीडिया प्लांट कर रहा है। जैसे कि आपके स्क्रीन पर अभी आर्टिकल दिख रहा है नव भारत टाइम्स में, आप इसको जाके चेक भी कर सकते हैं। तो मीडिया वो काम पर लगाया जा चुका है। आज अगर दिन भर देखें तो दिन भर प्रोटेस्ट हुआ है। जो ऑलरेडी टीचर हैं उन लोगों ने ही मेनली प्रोटेस्ट किया है, जिनके शिक्षक संगठन बने हुए हैं। उनका ये कहना है कि कई सारे क्लिप्स में मैंने ये बात सुना है, आप लोग भी अगर प्रोटेस्ट का वीडियो देखेंगे तो आपको भी ये बात पता लगेगी। जो ऑलरेडी टीचर हैं उनका ये कहना है कि जिन्होंने सिर्फ स्टेट सीटेट क्वालिफाई किया है उनका एग्जामिनेशन लो, क्योंकि उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन जो टीचर बन चुके जिनके पास एक्सपीरियंस है उनसे एग्ज़ाम मत लो। एग्जामिनेशन का डर देखिए सबको है, एग्जामिनेशन का डर सिर्फ उसी को नहीं है जिसको आज के टाइम पे श्योरिटी है <clears throat> कि गवर्नमेंट जो मर्जी एग्जामिनेशन ले ले, आसान या मुश्किल, उसका तो क्लियर हो ही जाना है। क्योंकि चौंतीस परसेंट, छत्तीस परसेंट, चालीस परसेंट नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं होती। तो एग्जामिनेशन से डर है और इसी डर का ये नतीजा जो आप सड़क पर प्रोटेस्ट के तौर पर देख रहे हैं। तो टीचर्स का ये लॉजिक है कि जो पहले से स्टेट सीटेट पास नहीं है उन्हीं का, जो पास है लेकिन एक्सपीरियंस नहीं है उनका एग्जाम ले लो, पर जो टीचर के तौर पर काम कर रहे हैं उनको छोड़ दो, उनको सीधे राज्यकर्मी बना दो, पूरा पूरी सैलरी दे दो। सबके अपने अपने लॉजिक है, अपने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, लेकिन इस तरह की बातें वो कोई मतलब नहीं बनता है। जो टीचर इस तरह की बातें कह रहे हैं उनसे दो चार सवाल भी साथ के साथ मीडिया हाउसेस को पूछ लेना चाहिए, सवाल भी तैयार रखना चाहिए। जिस सब्जेक्ट के टीचर अपने आप को बताएं तो दो चार सवाल पूछ देना चाहिए आसान आसान, तो पता लग जाएगा कि एग्जामिनेशन से क्यों भाग रहे हैं। बाकी इसके अलावा कोर्ट केस करने का दौर जो सिलसिला है वो जारी है। कई सारे शिक्षक संगठनों ने, कई सारे एस टी कैंडिडेट ने, सी टेट कैंडिडेट्स ने, सब ने केस कर दिया अपनी अपनी तरफ से। आज के टाइम पर सिर्फ S T E T C TET candidates की देखें तो कई जगह पर चंदा चल रहा है और कई चंदा कैंपेन सफल भी हो चुका है और कई सारे कोर्ट केसेस के लिए लोगों ने स्टेप फॉरवर्ड कर भी दिया। लेकिन मुसीबत यह है कि आगे आने वाले दिनों में कोर्ट बंद होने जा रहा है, गर्मी की छुट्टी का मामला है। तो देखना है क्या होता है, क्या कोर्ट केस का कुछ असर होता है या बस ये सब चीज़ें हवा जैसे कि अभी तक होता आ रहा था, कोर्ट केसेस से कुछ नहीं हुआ वैसा ही रह जाता है। बाकी दावे करने वाले और बहुत तरह के लोग तो आपको मिलेंगे ही, और इतनी भारी भीड़ है, कोई कुछ भी नैरेटिव सेट करना चाहे, कोई भी बात को प्लान करना चाहे तो उस बात के दस विरोध करने वाले और दस समर्थन करने वाले दोनों तरह के लोग मिल जाएंगे, चाहे आपकी बात कितनी लॉजिकल हो या कितनी इलॉजिकल हो, दोनों ही केसेस में। तो इसलिए जो चंदे वंदे का सिलसिला है ये पहले भी सफल था, अभी भी सफल है और आगे भी सफल ही रहेगा, क्योंकि इतनी भारी भीड़ है, दो चार सौ पाँच सौ लोगों से चंदा ऐंठना कोई बड़ी बात थोड़ी है।
तो कोर्ट केसेस के लिए चंदा करने का सिलसिला जारी है और आगे आने वाले टाइम में भी पॉसिबली ये सब चीज़ें और बढ़ती ही जाएंगी अगर बीपीएससी ने या सरकार ने अपनी तरफ से जल्दी से बहाली को कंप्लीट नहीं किया तो। सरकार के एंड पर बहुत सारी मिस्टेक्स है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। बहुत ही घटिया तरीके से ब्यूरोक्रेसी इसको हैंडल कर रही है। जिस चीज़ का विज्ञापन अब तक आ जाना चाहिए था, अब तक तो इन लोगों को स्टेप फॉरवर्ड हो जाना चाहिए था एग्जामिनेशन की तरफ, लेकिन इन लोगों ने अभी तक विज्ञापन को अटका करके रख दिया। तो आज दिन भर की बस यही खबर है कि प्रोटेस्ट हुआ है, लेकिन प्रोटेस्ट से कुछ निकला नहीं, उल्टा और सरकार के रिप्रेजेंटेटिव ने इन लोगों को धमकाया भी है कि कार्रवाई करेंगे जो जो लोग इस काम में शामिल हैं, प्रोटेस्ट में शामिल हैं। तो देखना है क्या होता है आगे आने वाले दिनों में, कोई हल निकलता भी है कि नहीं, और कोर्ट से भी कुछ पॉसिबिलिटी है कि नहीं, अब ये सब चीज़ें वक्त ही बताएगा। लेकिन हर दिन की तरह आज भी प्रोटेस्ट हुआ है और आज बड़ा प्रोटेस्ट हुआ है।